अगर आप भी अपने ख़राब charger को फेंक कर नया charger मार्केट से ख़रीदते हैं तो ये वीडियो बिल्कुल आप लोगों के लिए है। जब भी आपका charger ख़राब होगा नेक्स्ट टाइम से आपको नहीं फेंकना है। इसमें जनरली मेन जो ख़राब होता है वो मैं आज बता दूंगा कि इसमें क्या ख़राबी होता है। बस आपके पास एक मल्टीमीटर होना चाहिए जिससे आप चेक कर पाएंगे, और साथ में एक सोल्डरिंग आयरन होना चाहिए। बस दो आइटम होने से आपका काम हो जाएगा। आप खुद से घर बैठे अपने charger को बना सकते हैं। कैसे क्या करना है, इसमें बहुत ज़्यादा साइंस नहीं है, नॉर्मल काम है, दिखाता हूँ आप लोगों को। तो मैंने पहले इस charger को पहले से खोल लिया है। खोलने में काफ़ी मशक्क़त हुआ था, थोड़ा सा टूट भी गया है, है ना। और मैं इसको फिर टेप मार के रख दिया था कि जब मैं टाइम मिलेगा तो वीडियो बनाऊंगा। आज टाइम मिला तो मैं वीडियो बना रहा हूँ। और टेप इसलिए मारा था कि खुल के निकल ना जाए, तो मैं ऑलरेडी ये खुला हुआ है, जस्ट मैं टेप से इसको अटका दिया था मार करके कि आप लोगों को ठीक से समझाने के वक्त समझा पाऊँ। और खोलने में काफ़ी टाइम लगा, तो आप लोग जब भी खोलिएगा सावधानी से खोलिएगा। और घर में आप इसको कैसे बना सकते हैं बिना फेंके। ये लावा का charger है, बहुत ज़्यादा हाई फाई भी नहीं है, लेकिन काफ़ी ठीक ही है। तो इसमें जनरली जो ख़राब होता है वही चीज़, वही पार्ट्स इसमें भी ख़राब हुआ है, जिसकी वजह से चार्ज नहीं ले रहा है, है ना। और हम लोगों को लगता है कि charger ख़राब है, जी नहीं, charger ख़राब नहीं है। मैं अभी आपको दिखाऊंगा इसके अंदर क्या है, क्या क्या पार्ट्स होता है, नाम बताऊंगा, कैसे काम करता है ये भी बताऊंगा, ठीक है। देखिए खोलने में टूट गया था यहाँ पे, और ये जो खुला हुआ पहले से आप देख लीजिए यहाँ पे। अब इसको थोड़ा सा प्रेस करेंगे ना हल्का सा इस तरह से, देखिए खुल रहा है। तो इस तरह से कुछ अंदर में दिखाई देता है। इसमें बहुत ज़्यादा हाई फाई कुछ मैकेनिज्म नहीं है, नॉर्मल मैकेनिज्म काम करता है और charger करता है। इसमें क्या क्या कैपेसिटर होंगे, डायोड होंगे, ये सब वगैरह रहता है, और ट्रांसफार्मर आता है। ये देखिए इसका पिन है, यही पिन जब कनेक्ट होता है उसमें तब इसमें करंट आता है और चार्ज होता है, वोल्ट में या फिर एम्पियर में, क्लियर। तो वोल्टेज मिलता है, एम्पियर मिलता है, ठीक है। तो इसमें पाँच वोल्ट से लेकर के फोर पॉइंट फोर या फाइव वोल्ट आता है चार्ज, ठीक है। और इसमें देखिए कुछ इस तरह का बोर्ड है, पीछे में पिन वगैरह निकला हुआ है। ये प्रिंटेड सर्किट बोर्ड नहीं है, प्रिंटेड सर्किट बोर्ड में पिन नहीं निकला हुआ था, इसमें पिन निकला हुआ था। तो ज़्यादा डीप नहीं समझता मैं आपको समझाना, आपको क्लियर में जो चीज़ है वो समझाऊंगा। उससे पहले मैं चीज़ को दिखा दूँ कैसे खोलना है, क्या अंदर में रहता है, क्या सावधानी रखना है। देखिए आस्ते से इसको पुश करेंगे, सारा चीज़ अपने आप में बैठा हुआ है ध्यान से। यहाँ देखिए पुश करेंगे और इस तरह से हम देख लेंगे एक बार। तो इसको हम पुश कर लेंगे, इसको साइड कर देते हैं ताकि आप लोगों को सब चीज़ ठीक से क्लियर दिखाई दे। बहुत शॉर्टकट बनाना पड़ता है। इस बोर्ड को इसको टानेंगे तो ये थोड़ा सा अटक रहा है अंदर से, शायद कहाँ अटक रहा है देखना पड़ेगा। देखिए यहाँ पे अटक रहा है और ये बोर्ड कुछ इस तरह से दिखाई देता है। और अच्छा इस इस तार के वजह से अटक रहा है। इसको हल्का सा पुश करेंगे बाहर की तरफ, देखिए ये ऑलरेडी खाप बना हुआ था, खाप में ढुका रहता है, माने हर एक चीज़ का एक जगह रहता है, उसमें आप इजीली इसको लगा सकते हैं। आप आस्ते से निकालेंगे नहीं निकल गया। बोर्ड कुछ ऐसा दिखाई देता है charger का। और ये खाली डब्बा साइड में हम लोग रख देते हैं, ठीक है। तो ये खाली डब्बा ख़त्म। अभी बोर्ड कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है, आपको कुछ पानी का टंकी जैसा कुछ दिखाई देगा, पीला पीला कलर में लिपटा हुआ कुछ दिखाई दे रहा है, काला काला चीज़ दिखाई दे रहा है, तार लगा हुआ है और मेटल का कुछ लगा हुआ है, ये दो खंबा पीछे देखिए इस तरह से और भी कुछ लगे हुए हैं, काले काले हैं, है ना। मैक्सिमम चीज़ काला दिखाई दे रहा है। मैं थोड़ा सा आपको फोकस करके दिखाऊँ। अब देखिए यहाँ देखिए ये काले काले चीज़ है, उसमें कुछ नंबर कोडिंग किए हुए, तो क्या चीज़ है, क्या काम करता है, जनरली क्या ख़राब होता है हम लोगों का, वो मैं बताऊँगा।
तो ये सब देखिए, ये सब क्या है समझाता हूँ। ये जो पीला पीला कलर में है ये ट्रांसफार्मर होता है, है ना। और ये इस टाइप में कुछ ये काला काला दिखाई दे रहा है, कैपेसिटर है, ये पानी का टंकी जैसे दिखाई दे रहा है। और ये सब जो काला काला है कैपेसिटर है, हरा कलर का कैपेसिटर है। और ये कुछ इस टाइप में दिखाई दे रहा है। देखिए वो टंकी है, पानी जैसा लग रहा है, लेकिन वो कैपेसिटर्स होते हैं। और इसका अलग अलग वोल्ट कितना है, ये भी कैपेसिटर्स है। ये पचास वोल्ट का आपको दिखाई दे रहा होगा, ये जस्ट पचास वोल्ट का है। और कोई कोई पाँच सौ वोल्ट का हो सकता है, कैपेसिटर का काम होता है। ये देखिए, ये रंग बिरंगी आपको दिखाई दे रहा होगा, ये आपका ये है रजिस्टर है, है ना, इस तरह में होता है। और एस एम डी रजिस्टर अलग होता है। तो ये सब पार्ट्स हैं जो आपको सर्किट में मिलकर एक पूरा कंप्लीट सर्किट बनाता है। और रजिस्टर का काम होता है कि ज़्यादा करंट को कम करना, ठीक है। कभी कभी हार्ड लेवल का करंट आ गया, ज़्यादा आ गया, तो बोर्ड को बचाने के लिए इस रजिस्टर का लगाया जाता है। सादा काला में जो दिखाई दे रहा है आपको धारी धारी ये है। और ये पिन है दोनों मेटल का, वो टच होता है उसमें, इसमें करंट आता है। इसको टच करने पर करंट मिलेगा आपको जब वो बोर्ड से कनेक्टेड रहेगा तो। तो इसी के थ्रू वो कनेक्ट होकर के हम लोग मोबाइल से हम लोग सॉकेट में लगाते हैं तो काम करता है। क्लियर। तो ये इसमें देखिए कनेक्ट होता है, ये वाला मेटल का पार्ट है, ये इसमें टच रहता है और ये सॉकेट में कनेक्ट होता है। तो इस तरह से करंट का फॉलो होता है, आदान प्रदान होता है। अगर ये टच ना रहे तो करंट का आदान प्रदान नहीं होगा। तो आप लोग जब भी अपना चार्ज में देख लीजिएगा ये कनेक्ट होता है कि नहीं। आपके चार्जर में भी ऐसा कुछ सिस्टम होगा, सेम टू सेम कॉपी ना हो, कुछ अलग हो सकता है, लेकिन चेक करना आपको किस तरह से हो रहा है कि नहीं। क्लियर, आपको समझ में आ गया। तार वगैरह आपको दिखाई दे रहा है। और इसमें जनरली क्या ख़राब होता है बताऊंगा, ये भी बताऊंगा। ये देखिए, ये है, ये डायोड इसको बोलते हैं। इसका काम है करंट एक तरफ से पास करना, लेकिन उल्टा रिवर्स करंट पास नहीं करता। इसका ये काम है। और ये आप लोगों को अच्छी तरह से याद भी रखना है कि कैसे काम करता है और क्या नहीं काम करता है। क्लियर, सबका अलग अलग काम है। कैपेसिटर का काम होता है कि आ, अपने आप वोल्ट को, माने करंट को होल्ड करके रखना, ठीक है, एक बार में, एक झटका में जब चाहिए वो दे देगा, है ना। वोल्ट को, वोल्टेज को होल्ड करके रखना। और फिल्टर भी करना काम होता है। और इसका काम होता है, देखिए इस तरह से ये जो डायोड है ब्लैक कलर का लाइन पड़ा हुआ है, तो ये इस तरह से करंट यहाँ से पास होगा, ठीक है। और पास होते हुए यहाँ से आपको अलग अलग लेग इसमें जाएगा और उल्टा जो यहाँ से रिवर्स नहीं करेगा, करंट उसका पास नहीं करेगा। ये बीच से ख़राब हो जाए तो करंट जब उल्टा पास होने लगेगा तो दिक्कत हो जाएगा, बोर्ड ख़राब हो सकता है या चार्जिंग बंद हो सकता है। इसका मेन रोल है यहाँ पे कि करंट एक डायरेक्शन में पास करता है। ये तार वगैरह है, इस तार से जुड़ा हुआ प्लस माइनस है ना। ऐसा तो चार्जर में सी टाइप का अलग होता है और माइक्रो यूएसबी टाइप का अलग होता है। इसमें प्लस माइनस होता है, डेटा का केबल होता है और data plus data minus ID का होता है। ये आप मोबाइल repairing में सीखेंगे डीपली, लेकिन ज़्यादा नहीं समझाऊंगा। अब यहाँ पे देख लीजिए, जस्ट आप प्लस माइनस समझ के रखिए कि ये जस्ट आप एक एग्जांपल के लिए बताता हूँ कि ये प्लस माइनस से ये चार्ज करने का काम आता है। तार कहीं से कटा उटा होगा तो आपका चार्जिंग नहीं लेगा, आपको तार को सटा देना है, बस ये करना है, ठीक है। आपको मैं एक एक चीज़ दिखा रहा हूँ खोल करके कि आप लोग एक एक चीज़ को चेक करेंगे, आपको समझ में आना चाहिए कि आप क्या चेक करें और क्या ख़राब होता है, है ना।
तो यहाँ पे देख लीजिए, तो ये तार इस तरह से कनेक्टेड होता है। आप लोगों को सिंपली क्या करना है, तार को कनेक्ट कर देना है और एक बार देख लेना चार्ज हो रहा है कि नहीं हो रहा है। नहीं हो रहा तो तार को भी चेक करना है, कोई पार्ट कहीं से जला है कि नहीं है ये भी चेक करना है। किसी किसी चार्जर में क्या होता है, फ्यूज भी लगे हुए होते हैं। फ्यूज़ का काम क्या होता है कि ज़्यादा वोल्टेज जब आएगा तो वो ऑटोमेटिक अपने आप को नष्ट कर लेगा, जला लेगा और हाई वोल्टेज जो करंट है जाने से बच जाएगा। क्लियर। तो इसमें देखिए फ्यूज नहीं है, क्लियर है ना, इसमें फ्यूज नहीं है। और हो सकता है एसएमडी के पार्ट के रूप में फ्यूज होता हो जिसमें जीरो वैल्यू लिखा जाता है या फिर कोई वैल्यू नहीं रहता है, तो वो अलग बात है, लेकिन इसमें बड़ा कलर में कोई फ्यूज नहीं है। तो यहाँ पे फ्यूज का काम समझ लीजिए आपका रजिस्टर ही कर रहा है। रजिस्टर का काम होता है कि आपको हाई करंट को, हाई वोल्टेज को कम करना, ठीक है। तो ये सब मैंने चेक किया, फिर भी कोई गलती नज़र नहीं आ रहा। अब ये जो डायोड है, प्रॉब्लम असल में इसी में है। मैंने चेक किया कि मैंने पहले बताया ना कि दोनों सिरों पे आप चेक करेंगे मल्टीमीटर से तो एक साइड आपका वैल्यू आएगा, और जब उसी मल्टीमीटर का तार को चेंज करके चेक करेंगे इसमें काले वाले में डायोड में, तो क्या होगा, वो वैल्यू नहीं आएगा। तो आप समझ जाइए वो डायोड ठीक है। देखिए ये भी, ये सब काले काले जो हैं ये रजिस्टर है और ये आईसी वगैरह टाइप का है और ये रजिस्टर है। और यहाँ पे आप देख ही पा रहे हैं यहाँ पे सब। और इसमें एसएमडी डायोड भी है, ये वाला डायोड है, ये भी एक डायोड है। अगर ये भी ख़राब हो जाए, इसका दोनों तरफ से वैल्यू आने लगे, तो इसका मतलब ये लीकेज हो जाता है और ये प्रॉब्लम क्रिएट करेगा और ये समझ लीजिए चार्जिंग नहीं लेगा। ये सेम, ये और वो सेम चीज़ था। तो आप देखिए यहाँ पे इसका ही प्रॉब्लम था कि डायोड का प्रॉब्लम था, क्लियर है ना। तो अब हम लोग क्या करेंगे, देख लेंगे और डायोड को चेंज कर देंगे। चेंज करने के बाद क्या करेंगे, लगा देंगे, मार्केट में मिल जाएगा आपको, दो पाँच दस रुपया दाम रहता है इसका, ज़्यादा दाम नहीं रहता है। आप सोल्डरिंग आयरन से इसको लगा सकते हैं। लगाने के बाद फिटिंग करने के बाद आपको सिंपली से क्या करना है, वापस से फिटिंग करना है। जैसे आपको मैं दिखा रहा हूँ ऐसे फिटिंग कर सकते हैं आप। और हर एक खाप खाप में ये बना हुआ रहता है और इजीली आप इसको लगा सकते हैं आसानी से, है ना। तो जैसे था वैसे हम लोग क्या करेंगे, उसको फिट कर देंगे। मुझे पता चल गया, मैंने बताया आपको काला कलर का जो था डायोड वही ख़राब है, वो दोनों तरफ से वैल्यू दे रहा है। मतलब प्रोब जो मल्टीमीटर का जो प्रोब होता है चेंज करके हम लोग जब बदलेंगे इसको, आगे पीछे करके देख रहे हैं दोनों साइड से वैल्यू दे रहा है, जबकि दोनों साइड से वैल्यू नहीं आना चाहिए। तो इसलिए मैं समझ गया ये ये आपका लीकेज का काम कर रहा है, मतलब लीकेज बोलिए या ओपन बोलिए, आप अपने हिसाब से बोल लीजिए। तो इस तरह से काम कर रहा है और इसको चेंज करने का सकता है। और बोर्ड में बाकी सब ठीक है। और उसको चेंज करने के बाद वापस इसको ऐसे नॉर्मली जैसे हम लगाते हैं वैसे लगा लीजिएगा। थोड़ा सा टेढ़ा हो रहा है तो इसको ना थोड़ा सा खाप में बैठाएंगे, देखिए खाप में बैठ गया, कोई दिक्कत नहीं है। और खाप में बैठने के बाद मैं आपको दिखा दिया दोनों कोना में अच्छा से देख लीजिए एक बार कि कैसे भी ठेलना नहीं है और इस तार को उसके सही जगह में बैठा देना है, ठीक है। और पुश कर देंगे, बैठा देंगे और इस तरह से देख लीजिए क्लियर मैंने कर दिया है। और इसका जो पिन है एक बार देख लेंगे कैसे सेट कैसे होगा, कहाँ पे टच हो रहा है। देखिए अगर ऐसे लगाते हैं तो इस तरह से टच होगा, अब हम चाहे तो घुमा कर लगाए तो टच नहीं होगा।
एग्जैक्टली आप सोचेंगे किस डायरेक्शन लगाना है। देखिए मैं घुमा के ट्राई करता हूँ तो घुमा कर ट्राई करने पर नहीं होगा, पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है ना, उल्टा हो जा रहा है, आपको देख समझ में आ गया, वहाँ पिन भी टच नहीं होगा। अब ये सही है, अब पिन भी टच हो रहा है, ठीक है। इस तरह से लगा के आप इसको चापेंगे कस के, आप चाहे तो ग्लू मार सकते हैं, मोबाइल रिपेयरिंग के जो ग्लू होता है वो कर सकते हैं, या फिर आप आसानी से इसको टेप उप मार के चला सकते हैं और ये काम करना शुरू कर देगा। ट्राई करके आपको देखना है, प्लग में लगा कर देखना है, ठीक है। करंट से सावधानी रखिएगा, फ़ोन चार्ज हो रहा है कि नहीं देख लीजिएगा एक बार। तो यहाँ पे वापस से टेप लेंगे, जो टेप था वही टेप हमने लिया है और यहाँ पे सटाएंगे और आसानी से इसको जैसे चपकाते चपका के इसको टेस्ट करेंगे। हालांकि मैंने तो अभी बदला नहीं है, समय मिलेगा तो मैं इसको बदलने वाला भी सीन दिखाऊंगा कि क्या ख़राब है। मैंने बता दिया है, दोनों साइड से अगर उसका वैल्यू आए डायोड का तो मतलब वो डायोड ख़राब है, डायोड को चेंज करना, जिस टाइप का डायोड है उस टाइप का ही डायोड आपको लगा देना है। एस एम डी है तो एस एम डी डायोड, वरना कोई दिक्कत नहीं, जैसा वैसा लगा दीजिएगा। और इसको वापस से क्या करना है, हम लोग लगाने के बाद फिट करके हम लोग चार्ज कर सकते हैं। आप अगर दुकानदार है तो कस्टमर को बेच सकते हैं, अगर आप खुद कस्टमर है दुकान में नहीं जाना चाहते तो ये ट्रिक लगाइए, देखिए तो आप मैक्सिमम देखिएगा कि आपका कैपेसिटर या फिर डायोड ही ख़राब होता है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो लाइक करना, तब तक के लिए बाय।